हेलो एब्रिवन स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जैसा कि यहां पर काफी बच्चे इंतिजार कर रहे थे कि यूजी के अलॉट्मेंट रिजल्ट के तो फाइनली आपके यूजी कोर्स के अलॉट्मेंट रिजल्ट जारी कर दिये गए हैं कैसे आपको चेक करना किये थे स्टूडन्स उनके रिजल्ट जारी कर दिये गए हैं कैसे आपको चेक करना है तो चलते हैं डीडू की वेबसाइट पे और देखते हैं तो आप गूगल या क्रोम पे डीडू की ओफिशल वेबसाइट पे आ जाएंगे डीडू.ac.in पे यहां पे आने के बाद कु 20 seconds का वेट कर सकते हैं तो कुछ यहां पर आपको दीख रहा होगा सीधे यहां पे click here to view seat allotment result for UG programs. तो PG programs के आ चुके थे तो यहां पर UG programs के जितने भी हैं BA, BC, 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 BBA, सारे courses के यहां पर क्या है allotment result जो है जारी कर दिए हैं कैसे चेक करना है तो click करना है आपको इस पे इस पे click करने के बाद अपना mobile number और password ठीक है उसको क्या करना है लिख देना है ठीक उसके बाद यहां पर capture code आपको यहां पे mention करना है मैं सारा procedure बता रही है ताकि किसी को भी problem ना आए ठीक है उसके बाद click करने के बाद इसको click करना है login करना है एक second पाइफ ठीक है इसको करने के बाद login करना है login करने के बाद few seconds का wait कर सकते है ठीक है यहां पे जैसा कि आप देख सकते है कि students are become honors की तो यहां पर आपको view allotted seat ठीक है जैसे ही आप इस पे click करेंगे जैसे ही आप इस पे click करेंगे तो यहां पे आपको क्या है दिख जाएगा ठीक है यहां पे ठीक है आपका UG courses का भी allotment results जारी कर दिया गया है इसके बाद आप fees payment करेंगे उसके बाद फिर जब document verification के लिए बुला जाएगा तब और second counseling कब से start है तो second counseling आपका 3rd August से start है जिसको भी college नहीं मिला है मन पसंचा तो उसका वीडियो में अलग से बना दूगी क्या आपको करना है कैसे procedure ओके थैंक यू तो all the very best आप allotment results जाके आपको इसी procedure से देख सकते हैं और comment section में जरूर बताएगा कि किनको डीडियू मिला है किनको नहीं मिला है और कोई भी doubts है तो झाल झाल